The objective of this channel to help you how to trading, investing, and basis of chartpatterns, or consult your financial advisor before taking any investment.
नमस्कार, welcome to your channel chart with trade. आज के वीडियो में हम कवर करेंगे आप कैसे TradingView Chart के ऊपर Unlimited Price Alert को यूज कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, जो कि सबसे बेस्ट रहेगा trader एंड इन्वेस्टर के लिए। उससे पहले अगर अभी तक आप ChartwithTrade चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको TradingviewChart के ऊपर Unlimited Price Alert यूज करना है फ्री में, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास धन में एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए एंड धन में फ्री डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए जो लिंक है आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर उसी लिंक के थ्रू आप अकाउंट ओपन करते हैं तो आपका अकाउंट ओपनिंग चार्जेस बिल्कुल फ्री रहेगा। उसके साथ जो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस एएमसी वो बिल्कुल फ्री रहेगा। उसके साथ हमारा जो प्राइवेट ग्रुप है आप वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे ही हमारे लिंक के थ्रू आपका अकाउंट ओपन हो जाए तो WhatsApp कर दीजिएगा, WhatsApp का नंबर वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद उसी ग्रुप में आप ऐड हो जाएंगे। फ्री अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। एक बार लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन हो जाने के बाद आपको लॉग इन कर देना है धन में एंड धन में जैसे ही लॉग इन करेंगे इस टाइप का एक होम पेज आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए आपको लेफ्ट साइड टॉप में यहाँ पे एक सर्च बार मिल जाएगा। इस सर्च बार के ऊपर आप किसी भी स्टॉक या इंडेक्स को ऐड कर दीजिएगा। अभी के लिए मानिए मैं यहाँ पे टीसीएस को ऐड कर लेता हूँ, तो सर्च कर लेता हूँ टीसीएस। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे टीसीएस आ जाएगा एंड यहाँ पे प्लस आइकन के ऊपर जाकर आर टू वॉच लिस्ट कर दीजिएगा। अभी के लिए मैं आर टू वॉच लिस्ट कर लेता हूँ। तो देखिए अभी टीसीएस वॉच लिस्ट के ऊपर ऐड हो गया है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, सिंपली माउस का कर्सर लेना है टीसीएस के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे मैं टीसीएस स्टॉक को वॉच लिस्ट के ऊपर ऐड किया हूँ। आप किसी भी स्टॉक या इंडेक्स को ऐड कर सकते हैं। जैसे ही माउस का कर्सर लेंगे तो देखिए यहाँ पे एक सिंबल आपको शो कर रहा होगा TradingView का। सिंपल आप यहाँ पे जैसे ही उसी सिंबल के ऊपर माउस का कर्सर लेंगे तो देखिए TradingView लिखा आ रहा है। सिंपल यहाँ पे उसी TradingView सिंबल के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिकली और एक टैब ओपन हो जाएगा जो कि ओपन होगा धन प्लस TradingView का। जैसे कि देख सकते हैं आपके सामने अभी धन प्लस TradingView का चार्ट ओपन हो गया है और लेफ्ट साइड में वॉच लिस्ट अवेलेबल है। आप सिंपली यहाँ पे वॉच लिस्ट के ऊपर क्लिक कीजिएगा एंड pricealert आप कैसे यूज कर सकते हैं। देखिए टॉप में आपको एक सिंबल यहाँ पे शो कर रहा है अलर्ट का। ओके, सिंपल आप वहाँ पे अलर्ट के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही अलर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे जितना भी अलर्ट ऑलरेडी प्लेस हो गया है यहाँ पे शो कर रहा है, जो ट्रिगर हो गया है वो शो कर रहा है। और नीचे देखिए एक ऑप्शन शो कर रहा है क्रिएट अलर्ट का। आप यहाँ पे क्रिएट अलर्ट के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे अलर्ट दे दीजिएगा प्राइस, जो भी आपका अलर्ट का लेवल चाहे 200, करंट प्राइस चल रहा है 300 के आसपास, 200 देने के बाद मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये तो देखिए इस लिस्ट के ऊपर आपका स्टॉक आ जाएगा नीचे, जो कि अभी हम अलर्ट क्रिएट किए थे। ये तो हो गया एक तरीका। और एक तरीका भी आप यूज कर सकते हैं, आपको जाना है राइट साइड प्राइस बार के ऊपर, जैसे करंट लेवल जहाँ पे चल रहा है ना, जैसे कि देखिए यहाँ पे अलर्ट प्लेस हो गया ना, इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ।
जैसे ही आप माउस का कर्सर प्राइस लेवल के पास में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे प्लस आइकन शो कर रहा है। सिंपली आप यहाँ पे प्लस आइकन के ऊपर क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे देखिए ऐड अलर्ट, फिर से देखिए यहाँ पे आपका अलर्ट देकर क्रिएट कर सकते हैं। और एक तरीका है, आपको सिंपली प्राइस बार के ऊपर राइट क्लिक करना है। जैसे ही राइट क्लिक करेंगे नीचे देखिए एक ऑप्शन शो कर रहा है ऐड टू pricealert, तो आप यहाँ पे pricealert को यूज कर सकते हैं। आप किसी भी स्टॉक का pricealert यूज कर सकते हैं या किसी भी ऑप्शन स्ट्राइक प्राइस का यूज कर सकते हैं, जो कि सबसे बेस्ट है अभी के लिए। एंड यहाँ पे आप Unlimited Price Alert को यूज कर सकते हैं एंड मॉडिफाई कर सकते हैं। देखिए टॉप में जो ऑप्शन है इसी सिंबल के ऊपर जाना है, अलर्ट का सिंबल के ऊपर आप क्लिक करके यहाँ से मॉडिफाई भी कर सकते हैं। क्लिक कर लीजिएगा, जितना अलर्ट आ गया है देखिए यहाँ पे पेन का सिंबल है, यहाँ पे आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं आपका रिक्वायरमेंट के अनुसार। अदर प्लेटफॉर्म को अभी जाने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे एनालिसिस कीजिएगा। एनालिसिस के बाद अगर आपको कुछ भी support resistance के आसपास अलर्ट प्लेस करना है, सिंपल देखिए यहाँ पे जो प्राइस लेवल चल रहा है माउस का कर्सर लेना, नहीं तो राइट क्लिक कर देना है प्राइस बार के ऊपर, तो यहाँ पे ऐड अलर्ट आ जाएगा। नहीं तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक कर लेता हूँ तो देखिए नीचे आ गया है। नहीं तो टॉप में देखिए pricealert का सिंबल के ऊपर क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे क्रिएट अलर्ट के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, तो तीनों तरीका में आपका pricealert हो जाएगा। अगर किसी भी स्ट्राइक प्राइस को ऐड करना है तो यहाँ पे मैं निफ्टी 24,000 का कॉल को ऐड कर लेता हूँ। ओके, तो देखिए स्ट्राइक प्राइस आ गया है। माने आपको इस स्ट्राइक प्राइस को बाय करना है जब आएगा support के आसपास 61 के आसपास। आपको क्या करना है अभी देखिए यहाँ पे राइट साइड में प्राइस बार जो चल रहा है प्लस आइकन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, ऐड अलर्ट एंड यहाँ पे आप 61 कर दीजिएगा। जब भी 24,000 का पुट 61 के आसपास आएगा आपके पास अलर्ट आ जाएगा। देखिए अलर्ट आ गया है एंड अलर्ट को आप यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हैं ड्रैग करके, इस टाइप का ड्रैग कर दीजिएगा तो देखिए आपका अलर्ट यहाँ पे मॉडिफाई हो जा रहा है आपका रिक्वायरमेंट के अनुसार अलर्ट आ जाएगा जैसे ही ट्रिगर हो जाता है। ओके, तो आई होप कि धन का TradingView chart के ऊपर जो प्राइस टूल है बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है बहुत सारे trader एंड इन्वेस्टर को। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you for watching.